भारत में अमेरिकी राष्ट्रपति का स्वागत है। बस कुछ घंटों का और इंतजार, मिल बैठेंगे दो जिगरी यार, दो महान देश, एक बेमिसाल दोस्ती। अहमदाबाद से दिल्ली तक नमस्ते ट्रंप। उत्तर प्रदेश में भी स्वागत का शानदार रंग। आगरा में ट्रंप के लिए खासम खास तैयारी। ताजमहल देखकर ट्रंप बोलेंगे वाह ताज। namastey trump. नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश नमस्ते ट्रंप और मैं हूं आपके साथ कुलदीप सिंह पठानिया। बस कुछ घंटों की बात और इसके बाद अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भारतीय सरजमीन पर होंगे। अहमदाबाद से लेकर दिल्ली तक ट्रंप का भव्य स्वागत होगा। जिस तरह से अमेरिका में प्रधानमंत्री Modi के लिए HOWDY Modi कार्यक्रम था, ठीक उसी तर्ज पर भारत में भी ट्रंप के लिए नमस्ते ट्रंप का कार्यक्रम है। ट्रंप के लिए भारत दौरा यादगार रहे, इसके लिए तैयारियां शानदार की गई हैं। बस अब इंतजार ट्रंप का है। जब वो अहमदाबाद पहुंचेंगे तो इसके बाद क्या क्या होगा, ये जानने के लिए देखते रहिए नमस्ते ट्रंप। सोमवार और मंगलवार का दिन भारत और अमेरिका के लिए बेहद खास होने वाला है। पहले ही दोनों देशों के बीच कोई ट्रेड डील नहीं होगी, लेकिन ट्रंप का भारत दौरा कई मायनों में अहम होगा। ट्रंप की खातिरदारी के लिए अहमदाबाद से लेकर आगरा और फिर दिल्ली, हर जगह खास तैयारियां हैं। ट्रंप का भारत दौरा कैसा रहेगा, कब कब क्या होगा और अहमदाबाद में ट्रंप के लिए खास बातें क्या होंगी, इस रिपोर्ट में समझिए।
Modi ट्रंप की फिर होगी महामुलाकात। दो शक्तिशाली नेताओं में सीक्रेट बात। दुनिया देखेगी दो महान देशों की दोस्ती। पत्नी संग ट्रंप निहारेंगे मोहब्बत की निशानी। दुनिया के सबसे शक्तिशाली राष्ट्र में शुमार अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप बस कुछ घंटों बाद भारतीय सरजमी पर होंगे। डोनाल्ड ट्रंप का विशेष विमान सबसे पहले गुजरात के अहमदाबाद पहुंचेगा। डोनाल्ड ट्रंप और उनकी पत्नी मेलानिया ट्रंप की ये पहली आधिकारिक भारत यात्रा है। डोनाल्ड ट्रंप भारत में 2 दिन के दौरे पर रहेंगे। दोनों दिनों के ऐतिहासिक दौरे में अहमदाबाद से लेकर दिल्ली तक ट्रंप की शानदार खातिरदारी होगी। अहमदाबाद पहुंचने के बाद ट्रंप और उनकी पत्नी मेलानिया ट्रंप शाम को उत्तर प्रदेश के आगरा जाएंगे, जहां वो लगभग 1 घंटे तक ताजमहल का दीदार करेंगे। आपको बता दें, मिस्टर एंड मिसेस ट्रंप सबसे पहले अहमदाबाद, फिर आगरा और उसके बाद देश की राजधानी दिल्ली पहुंचे। हर जगह ट्रंप के लिए खास तैयारियां की गई हैं और इन सब के बीच आगरा में ट्रंप की ऐसी मेहमान नवाजी की तैयारी है जिसे ट्रंप कभी भूल नहीं पाएंगे। आगरा में किस तरह से ट्रंप के लिए स्वागत तैयारी है, ट्रंप को आगरा में क्या क्या गिफ्ट मिलेगा, ट्रंप कब और कहां पर रहेंगे, किस तरह से आगरा को चमकाया गया है, ये सब आपको दिखाएं और बताएं। लेकिन उससे पहले आप मिस्टर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के भारत दौरे को लेकर आपको एक एक जानकारी देते हैं। ट्रंप का भारत दौरा। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप सोमवार को दोपहर 11:55 पर गुजरात के अहमदाबाद एयरपोर्ट पहुंचेंगे। ट्रंप 2 दिन के दौरे में अहमदाबाद, आगरा और दिल्ली में रहेंगे। 25 फरवरी को रात 10 बजे ट्रंप दिल्ली से वॉशिंगटन के लिए रवाना हो जाएंगे। ट्रंप के भारत दौरे से पहले उनकी सुरक्षा के लिए काफिला अमेरिका से अहमदाबाद पहुंच चुका है। चलिए अब आपको ट्रंप का भारत दौरे में शेड्यूल भी बताते हैं। कब किस वक्त ट्रंप, उनकी पत्नी मेलानिया का क्या प्लान होगा और भारत दौरे में ट्रंप क्या क्या करेंगे। भारत में ट्रंप का शेड्यूल। 24 फरवरी अहमदाबाद। राष्ट्रपति ट्रंप और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दोपहर को मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम में namastey trump कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। स्टेडियम में 1 लाख लोगों के बैठने की क्षमता है।
24 फरवरी आगरा। इसी दिन शाम को ट्रंप और उनकी पत्नी मेलानिया आगरा के लिए उड़ान भरेंगे। यहां दोनों मोहब्बत की निशानी ताजमहल का दीदार करेंगे और तस्वीरें भी खिंचाएंगे। इस दौरान दोनों करीब 1 घंटे तक ताजमहल में ही रहेंगे। 25 फरवरी दिल्ली। ट्रंप और मेलानिया का राष्ट्रपति भवन में आधिकारिक स्वागत होगा। महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि देने राजघाट जाएंगे। फिर नरेंद्र Modi के साथ द्विपक्षीय वार्ता के बाद साझा बयान जारी करेंगे। दोपहर में कारोबारियों से मुलाकात होगी। शाम को ट्रंप राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात करेंगे और फिर रात 10 बजे ट्रंप का विशेष विमान एयरफोर्स वन दिल्ली से वॉशिंगटन के लिए उड़ान भर देगा। तो इस तरह भारत में ट्रंप का 2 दिन का दौरा रहने वाला है। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के स्वागत की खासी तैयारियां हैं। अहमदाबाद में PM Modi और डोनाल्ड ट्रंप 11 किलोमीटर लंबा रोड शो करेंगे। इस रोड शो को खास बनाने के लिए काफी तैयारियां की गई हैं। रोड शो खास बनाने के लिए रास्ते में 28 स्वागत मंच भी बनाए गए हैं। इन मंचों पर अलग अलग प्रदेश के लोक कलाकार अपनी प्रस्तुतियां देंगे। ट्रंप और मेलानिया के नाश्ते और खाने के लिए खास बर्तन। भारत दौरे में भले ही ट्रंप जयपुर नहीं जाएंगे, लेकिन जयपुर की शाही मेहमान नवाजी उनके साथ ही रहेगी। जयपुर अरुण ग्रुप कंपनीज के सीईओ अरुण बाबूवाल ने ट्रंप के परिवार के लिए सोने चांदी की परत वाले टेबलवेयर और कटलरी बनाई है। इसके अलावा ट्रंप और उनके परिवार के लिए गोल्ड प्लेटेड नैपकिन सेट भी तैयार किया गया। इन दोनों खास मेहमानों के शाही अंदाज में स्वागत की तैयारी चल रही है। सोने चांदी की परत चढ़े बर्तनों में इन दोनों को खाना परोसा जाएगा। सोने चांदी की परत वाले 4 किलो वजनी टी सेट में ट्रंप के परिवार को चाय सर्व की जाएगी। हालांकि खुद ट्रंप चाय या कॉफी पसंद नहीं करते। 25 कारीगरों और डिजाइनर्स की टीम ने 3 हफ्तों में 50 किलो मटेरियल से खास बर्तन तैयार किए। Bowl, jug, knife, kettle, candle, lamp design की गई है। ब्रेकफास्ट की टेबल वेयर में मुख्य रूप से चांदी और डिनर के बर्तनों में गोल्ड प्लेटिंग को तरजीह दी गई है। ट्रंप गुजरात यात्रा के दौरान यहां के साबरमती आश्रम भी जाएंगे। इस दौरान ट्रंप यहां भोजन भी करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप को खाने में खास गुजराती व्यंजन परोसे जाएंगे, जिसमें गुजरात का special khaman dhokla, special Gujarati ginger tea, beans और मल्टीग्रेन कुकीज शामिल होंगे।
ट्रंप के साथ लंच के दौरान उनकी पत्नी मेलानिया ट्रंप और पीएम नरेंद्र मोदी शामिल होंगे। इस खास भोज के लिए खाना बनाने के लिए अहमदाबाद के फॉर्च्यून लैंडमार्क होटल के शेफ सुरेश खन्ना को जिम्मेदारी दी गई है।
देखिए, खामन है, एप्पल पाई है, कुकीज है, काफ़ी सारी तैयारी की हुई है। पूरी किचन की टीम हमारे साथ में लगी हुई है और कल से तैयारी की हुई है और उनके लिए फ्रेश खाना बनाया जा रहा है। गुजरात के अंदर खामन बहुत ही फेमस है, उनके लिए स्पेशल तैयार किया गया है, क्योंकि हमारे की तरफ से आईटीसी की तरफ से और प्लस हमारे गवर्नमेंट की तरफ से हमारे को मेनू का जो ऑर्डर दिया हुआ है उसी अकॉर्डिंग से उन्होंने उनका मेनू बनाया है।
तो देखा आपने किस तरह से अहमदाबाद में ट्रंप के लिए खास तैयारियां की गई। आगे हम आपको बताएंगे जब ट्रंप और उनकी पत्नी मेलानिया आगरा में होंगे तो किस तरह से भव्य स्वागत होगा, क्योंकि आगरा में ट्रंप के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने खासम खास तैयारी जो कर रखी है। Bureau report, R9 TV, Uttar Pradesh, Uttarakhand. Ahmedabad के बाद शाम के वक्त ट्रंप और उनका परिवार आगरा पहुंचेगा, जहां वो ताजमहल का दीदार करेंगे। आगरा को किस तरह से सजाया गया है, आगरा में ट्रंप किन सड़कों से गुजरेंगे, कहां आराम करेंगे, ट्रंप के लिए क्या क्या तैयारियां की गई हैं, ये रिपोर्ट देखिए। डोनाल्ड ट्रंप के दौरे के मद्देनजर लगभग सभी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। अहमदाबाद से लेकर दिल्ली तक ट्रंप का जोरदार स्वागत होगा। स्वागत ऐसा जिसे डोनाल्ड ट्रंप कभी भूल नहीं पाएंगे। लेकिन इन सब के बीच ट्रंप का आगरा में बेसब्री से इंतजार हो रहा है। भले ही आगरा में ट्रंप बहुत देर नहीं रुकेंगे, लेकिन जो भी वक्त वो आगरा में बिताएंगे उसे यादगार बनाने के लिए खास तैयारियां हो रही हैं। ट्रंप और उनकी पत्नी अहमदाबाद से शाम को आगरा पहुंचेंगे। ट्रंप और उनकी पत्नी के साथ बेटी इवांका और दामाद जेरेड भी साथ में होंगे। ट्रंप के दौरे के लिए यूपी पुलिस के 10,000 जवानों के साथ CISF, paramilitary, ATS, PAC, RAF समेत तमाम सुरक्षा एजेंसियां सक्रिय रहेंगी। सात अमेरिकी हेलीकॉप्टर आसमान से निगरानी करेंगे। स्नाइपर्स के साथ पुलिसकर्मी भी नीचे की हर गतिविधि पर नजर बनाए रखेंगे। ताज नगरी में स्वागत की जबरदस्त तैयारी है। चप्पे चप्पे को सजाया गया है, इंच इंच की निगरानी रखी जा रही है। इसका मुआयना खुद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कर रहे हैं। ट्रंप के आगरा दौरे को देखते हुए आगरा पुलिस और खुफिया एजेंसियां हाई अलर्ट पर हैं।
24 फरवरी को अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप अपनी पत्नी मेलानिया के साथ ताज नगरी आगरा ताजमहल का दीदार करने के लिए आ रहे हैं। इसको लेकर पुलिस प्रशासन ने सुरक्षा को लेकर ब्लूप्रिंट तैयार कर लिया है। सुरक्षा की अगर बात करें तो डोनाल्ड ट्रंप सुरक्षा के बीच ताजमहल का दीदार कर सकेंगे। सुरक्षा में 10 SP, 18 additional SP, 75 deputy SP और तकरीबन 6000 पुलिसकर्मी के साथ साथ 200 इंस्पेक्टर और 350 सब इंस्पेक्टरों की ड्यूटीज लगाई गई हैं। खास बात यह है कि ताजमहल के आसपास जितने भी मकान और होटल रूफटॉप चल रहे हैं उनको लेकर पुलिस प्रशासन ने एक अलग सुरक्षा तैयार की गई है। सुरक्षा कर्मियों के साथ साथ स्नाइपरों की भी तैनाती रहेगी। और ताजमहल के ठीक पीछे यमुना बहती है। यमुना की अगर बात करें तो यमुना में भी जल पुलिस पूरी तरह से निगरानी करने में लगी हुई है।
आगरा में हर वो कोशिश की गई है जिससे ट्रंप का आगरा दौरा यादगार हो जाए। आगरा पहुंचने के बाद ट्रंप किन सड़कों से होते हुए होटल और फिर ताजमहल पहुंचेंगे, इसका जायजा लेने R9 TV संवाददाता शिव चौहान पहुंचे।
मैं इस वक्त उस रोड पर मौजूद हूं जो रोड एयरफोर्स से लेकर होटल अमर विलास, यहां पर ट्रंप जाएंगे बाई कार, वो उस रोड पर मौजूद हूं। और उन दीवारों की अगर मैं बात करूं तो आप ठीक मेरे पीछे देख सकते हैं, ये दो फ्लैग बनाए, एक इंडिया का है और दूसरी साइड में अमेरिका का ये फ्लैग बनाया गया है। और उसके बगल में देख सकते हैं Modi जी की फोटो बनाई है। तस्वीरों की अगर मैं बात करूं तो इसी दीवार पर आप देख सकते हैं योगी जी की तस्वीर बनाई जा रही है। सुरक्षा व्यवस्था की बात करूं तो पुलिस ने सुरक्षा व्यवस्था का भी ब्लूप्रिंट तैयार कर लिया है। कहीं ना कहीं प्रशासन ट्रंप को लेकर पूरी तरह से संजीदा दिखाई दे रहा है।
आगरा में जिस रास्ते से ट्रंप गुजरेंगे, वहां सड़क के दोनों तरफ और चौराहों पर देश भर के 3000 कलाकार अपनी प्रस्तुतियां देकर उन्हें भारतीय संस्कृति से अवगत कराएंगे।
अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के दौरे को लेकर आगरा प्रशासन पूरी तरह से तैयारियों में जोर शोर से लगा हुआ है। आगरा प्रशासन ने एयरफोर्स से लेकर होटल अमर विलास, जिसकी दूरी 14 किलोमीटर है, उस दूरी पर, उस रास्ते पर 14 चौराहों को चिन्हित किया है। उन चौराहों पर मंच बनाकर जो कलाकार आएंगे वो डोनाल्ड ट्रंप का स्वागत करेंगे और उन्हीं मंचों पर सांस्कृतिक प्रोग्राम भी होंगे जिनसे डोनाल्ड ट्रंप प्रभावित होंगे। यही नहीं, 14 किलोमीटर के रास्ते पर प्रशासन ने तमाम कलाकारों के साथ साथ स्कूली छात्रों को लगाया है और तमाम महिलाओं को लगाया है जो हाथों में तिरंगा लेकर डोनाल्ड ट्रंप का अभिवादन करेंगी।
अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के सामने किस तरह से हजारों कलाकार प्रस्तुतियां देंगे, इसे जानने के लिए कलाकारों के बीच R9 TV संवाददाता शिव चौहान पहुंचे और उनसे कार्यक्रम को लेकर राय भी जानी।
अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप कल ताज दीदार करने के लिए आगरा आ रहे हैं, जिसको लेकर प्रशासन की तरफ से तैयारियां पूर्ण कर ली गई हैं और तमाम कलाकार, जो 3000 कलाकार अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के अभिवादन के लिए आगरा में लगाए गए हैं, उनका आने का सिलसिला शुरू हो गया है। आज रिहर्सल चल रहा है, आप पीछे देख सकते हैं महोबा से ये कथक डांस करने के लिए आगरा पहुंचे हैं। तमाम तरह के यहाँ कलाकार मौजूद हैं और जो कलाकार 3000 यहाँ लगाए हैं, मथुरा, लखनऊ, महोबा और अन्य स्टेटों से, वो सभी लोग यहाँ आ चुके हैं और आज उनका रिहर्सल चल रहा है। और कल ये करीब 16 पॉइंट जो चिन्हित किए हैं उन पॉइंटों पर सांस्कृतिक प्रोग्राम करेंगे। और जो डोनाल्ड ट्रंप अपनी गाड़ी से ताजमहल के पास 500 मीटर की दूरी पर होटल अमर विलास पहुंचेंगे, वहां हर चौराहे पर सांस्कृतिक प्रोग्राम हो रहा है, उसको लेकर सभी कलाकार आगरा पहुंच चुके हैं। आप ठीक मेरे पीछे देख सकते हैं, ये वही कलाकार हैं जो अमेरिकी डोनाल्ड ट्रंप जो आगरा आ रहे हैं उनका स्वागत करने। कहाँ से आए आप लोग,
मैं बुंदेलखंड महोबा जिले से आया हूँ और ये देवारी नृत्य हमारे मशहूर नृत्य हमारे बुंदेलखंड का।
क्या प्रोग्राम है
ये देवारी नृत्य बोलते हैं इसे, देवारी नृत्य, देवारी नृत्य।
जी?
हाँ, और पाई डंडा भी बोलते हैं।
कितने कलाकार आए हैं आप?
16 लोग आए हैं
आपको खुशी है कि डोनाल्ड ट्रंप का आप स्वागत करेंगे? डोनाल्ड ट्रंप को आप देख सकेंगे?
जी। मैं चाहता हूं कि हमारे दोनों देशों के मधुर संबंध हो और हमारे आगे के लिए हम लोगों को कोई वो कह के जाएंगे।
बिल्कुल, इनको साफ तौर से इनको खुशी है कि जो डोनाल्ड ट्रंप को देख सकेंगे और इनको मौका मिला है डोनाल्ड ट्रंप का स्वागत करने के लिए। यहाँ ये तिवारी जो कथक है उसे करने के लिए आए हैं और भी तमाम कलाकार जो हैं वो आगरा पहुंच चुके हैं।
वहीं इन सबसे पहले जब ट्रंप आगरा पहुंचेंगे तो 5 सितारा होटल अमर विलास में कुछ देर आराम करेंगे। इसके बाद ताजमहल के लिए रवाना हो जाएंगे।
मैं इस वक्त मौजूद हूं उस पंच सितारा होटल के बाहर जो डोनाल्ड ट्रंप उस होटल में कुछ पल बिताएंगे। मैं इस होटल के बाहर मौजूद हूं जो पंच सितारा आगरा का सबसे बड़ा होटल माना जाता है, होटल अमर विलास। इसी होटल अमर विलास में जो डोनाल्ड ट्रंप हैं अमेरिकी राष्ट्रपति, वो यहाँ आएंगे और अपनी पत्नी के साथ कुछ पल बिताएंगे और उसके बाद गोल्फ फोर्ट कार से वो ताजमहल का दीदार करने के लिए पहुँचेंगे। एयरफोर्स से लेकर इस होटल की दूरी 14 किलोमीटर और इसके बाद ताजमहल का जो पूर्वी गेट है वो 500 मीटर की दूरी पर बना हुआ है और यहाँ से आगे उनका काफिला नहीं जाएगा। जो 70 गाड़ियों का काफिला एयरफोर्स से इस होटल तक पहुंचेगा उसमें अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की the beast car भी मौजूद रहेगी और उसमें सुरक्षा व्यवस्था के साथ साथ आगरा के तमाम प्रशासनिक और पुलिस प्रशासनिक अधिकारी भी मौजूद होंगे। और इसके बाद यहाँ एयरफोर्स से यहाँ आने के बाद कुछ पल बिताने के बाद वो ताजमहल का दीदार करने के लिए जो इलेक्ट्रॉनिक बस है उससे जाएंगे।
तो देखा आपने, सड़क से लेकर होटल तक ट्रंप के लिए खास तैयारियां की गई हैं। आगरा शहर को पूरी तरह से ट्रंप और Modi के पोस्टर से पाट दिया गया है। हर जगह सिर्फ Modi और ट्रंप ही दिखाई पड़ रहे हैं। और जब ट्रंप पत्नी, बेटी और दामाद के साथ शाम के वक्त ताजमहल पहुंचेंगे तो नजारा कुछ और ही होगा।
ताजमहल का दीदार करते वक्त ट्रंप को ताजमहल में एक भी दाग नजर नहीं आएगा। इसके लिए खास ढंग से साफ सफाई जो की गई है। शाहजहां और मुमताज की कब्रों को पहली बार मड पैक से साफ किया गया है। यानी जब ट्रंप ताजमहल देखेंगे तो यकीनन वाह ताज कहेंगे। आगे हम आपको बताएंगे आगरा पहुंचने के बाद ट्रंप को तोहफे में क्या क्या मिलेगा और कैसे ट्रंप ताजमहल का दीदार करने पहुंचेंगे। आगरा से R9 TV, Shiv Chauhan, Uttar Pradesh, Uttarakhand. तो भले ही ट्रंप आगरा में कुछ ही देर के लिए होंगे, लेकिन स्वागत यादगार रहने वाला है। आगरा में ट्रंप को कौन कौन से तोहफे मिलेंगे, कैसे ट्रंप ताजमहल पहुंचेंगे, वो भी जानिए इस रिपोर्ट के जरिए।
आगरा को कभी नहीं भूल पाएंगे ट्रंप। मेहमान नवाजी से गदगद होगा ट्रंप परिवार। ट्रंप को मिलेगा तोहफाए ताज। तोहफों पर व्हाइट हाउस भी करेगा नाज। आगरा में हर तरफ से ट्रंप के भव्य स्वागत की तैयारियां कर ली गई हैं। इस बीच जब ट्रंप आगरा पहुंचेंगे तो ताजमहल देखने के साथ उन्हें कई यादगार तोहफे भी दिए जाएंगे, जिससे ट्रंप यहां की यादें भूल नहीं पाएंगे। ट्रंप को आगरा में उपहार के तौर पर ताज का संगमरमर से बना मॉडल, टेबल लैंप और जरदोजी से तैयार मोर की फोटो दी जाएगी। और इसके साथ ही ट्रंप को आगरा के मेयर नवीन जैन चांदी की चाबी भेंट करेंगे। चाबी पर ताजमहल की फोटो और आगरा शहर का लोगो भी होगा।
ये परंपरा चली आ रही है कि कोई भी राष्ट्राध्यक्ष ताज का दीदार करने के लिए आते हैं तो उनको एक मेयर की तरफ से एक चाबी भेंट की जाती है। क्या परंपरा है उसकी चाबी जो तैयार किया गया? मेयर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। मेयर साहब, जो चाबी आपने तैयार की है, क्या परंपरा है इसकी?
देखिए, बड़ा प्रसन्नता की बात है कि सन 2000 के बाद यूएसए के राष्ट्रपति आगरा आ रहे हैं और उनके स्वागत के लिए जिला प्रशासन की ओर से पूरी तैयारी है, वहीं नगर निगम की ओर से भी पूरी तैयारी हम लोग कर लिए हैं। और एक परंपरा है कि जब भी कोई राष्ट्राध्यक्ष आगरा में आते हैं ताजमहल देखने के लिए और अन्य शहर भ्रमण करने के लिए। तो महापौर चूंकि मेयर आगरा 25 लाख की जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं, उनकी ओर से स्वागत किया जाता है। और एक चाबी, ये हमने चांदी की ये चाबी बनवाई हुई है, इस पर ताजमहल की ये आकृति आप चित्र देख रहे हैं। और 12 इंच लंबी ये चाबी है, 600 ग्राम चांदी की चाबी, और इसकी बैक साइड में welcome Agra लिखा हुआ है। ये चाबी हम माननीय राष्ट्रपति जी को सौंपेंगे और उनसे कहेंगे कि ये चाबी आप लीजिए, आगरा का ताला खोलिए और आगरा में प्रवेश कीजिए, शहर में प्रवेश कीजिए। तो ये एक परंपरा है, उस परंपरा का निर्वहन जो भी मेयर होते हैं वो करते चले आ रहे हैं। और मुझे बड़ी प्रसन्नता होगी कि मेरे 2 वर्ष के जो कार्यकाल है उसमें 3 राष्ट्राध्यक्षों का मैं पहले भी सम्मान कर चुका हूं और ये चौथा एक बड़ा सम्मान यूएसए के प्रेसिडेंट का मैं करूंगा। ये मेरे लिए बड़ी गौरव की बात है।
ट्रंप का जितना इंतजार अहमदाबाद को है, उससे कहीं ज्यादा आगरा को है। भले ही ट्रंप और उनका परिवार आगरा में कुछ ही घंटे बिताएगा, लेकिन ट्रंप का आगरा में गुजरने वाला एक एक पल शानदार और यादगार रहने वाला है। इन सब के बीच अब खबर ये भी है कि ट्रंप बैटरी वाले बस से ताजमहल देखने पहुंचेंगे, क्योंकि यूपी प्रशासन ने अमेरिकी सीक्रेट सर्विस से ये कहा है कि ताजमहल के पास जाने के लिए डोनाल्ड ट्रंप अपनी कार the beast का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। कार के बजाय डोनाल्ड ट्रंप अपने परिवार के साथ इस बस से ताजमहल का दीदार करने पहुंचेंगे, जिसकी जांच भी कर ली गई है।
अमेरिकी राष्ट्रपति का आगरा दौरे को लेकर प्रशासन तैयारियों में जोर शोर से लगा हुआ है। वो 24 फरवरी को अपनी पत्नी के साथ ताज का दीदार करने के लिए आगरा पहुंच रहे हैं, जिसको लेकर पुलिस प्रशासन, प्रशासन और शासन पूरी तरह से तैयारियों में लगा हुआ है। लेकिन संशय बना हुआ है कि आगरा एयरपोर्ट पर वो प्लेन के द्वारा आएंगे और बाई कार वो होटल अमर विलास पहुंचेंगे। लेकिन अमर विलास से 500 मीटर का सफर डोनाल्ड ट्रंप किससे तय करेंगे, ये अभी संशय बना हुआ है। हालांकि प्रशासन अपनी पूरी तैयारियों में जुटा हुआ है। डोनाल्ड ट्रंप के लिए एक गाड़ी का इंतजाम कर रहा है, गाड़ी तैयार किया जा रहा है। ये बिजली से चलने वाली गाड़ी है, क्योंकि ताजमहल की 500 मीटर की परिधि में कोई भी डीजल या पेट्रोल की गाड़ी नहीं चल सकती, इसलिए ये बैटरी की बस तैयार की जा रही है। हालांकि डोनाल्ड ट्रंप की जो एडवांस टीम है वो आगरा पहुंच चुकी है और ताजमहल के आसपास सुरक्षा का जायजा ले रही है और आगरा प्रशासन के साथ एडवांस टीम की लगातार मीटिंगें भी हो रही हैं। हालांकि जो बस तैयार की जा रही है डोनाल्ड ट्रंप की, उसका अंदर का नजारा दिखाएंगे हम, जो वीआईपी पूरी तरह से तैयार की जा रही है। इस बस के अंदर देख सकते हैं आप पूरी तरह से जो पर्दे हैं वो नए लगाए गए हैं कहीं ना कहीं, और जो बैठने के लिए सोफा तैयार करा गए हैं, आप देख सकते हैं पूरी तरह से ये बस VIP तैयार कराई गई है। सोफा के ऊपर जो कवर है वो वाइट कलर के लगाए हैं और जो टेबल है वो साफ सुथरी हैं और जो टेबल के ऊपर कवर है वो लगाए गए हैं और कहीं ना कहीं इस बस में सुरक्षा भी रहेगी।
आगरा में डोनाल्ड ट्रंप की सुरक्षा के साथ स्वागत की भी ऐसी तैयारी है जिसे देखकर ट्रंप खुद तारीफ करेंगे। तैयारियां ऐसी की गई हैं जो ट्रंप के लिए यादगार और शानदार होने वाला है। आधिकारिक तौर पर ट्रंप का ये पहला भारत दौरा है, इसलिए छोटी से छोटी चीजों पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है, जिससे कि ट्रंप भारत की मेहमान नवाजी को कभी नहीं भूल पाएंगे। बस अब इंतजार है तो ट्रंप का, क्योंकि HOWDY Modi के बाद अब बारी भारत की है, जब भारत ट्रंप को namastey trump कहेगा। आगरा से R9 TV के लिए शिव चौहान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड।
चलिए, तो ट्रंप का बेसब्री से इंतजार रहेगा। फिलहाल इतना ही, दीजिए इजाजत, बने रहिए R9 TV के साथ सिर्फ khabar के लिए। नमस्कार।